बड़ी कृपा ये मनुष्य जन्म प्राप्त हुआ। बड़ी कृपा satsang प्राप्त हुआ। बड़ी कृपा स्वामी जी की शरण प्राप्त हुई। धाम श्री हरदास नाम भारत भूमि एकमात्र असीम कृपा, तब ही ये सुख सौभाग्य प्राप्त हुआ है। लेकिन इस सुख सौभाग्य को प्राप्त करने के बाद भी हम अपनी बहिर्मुख चाल को नहीं सुधारें, ऐसा सौभाग्य जैसा सौभाग्य हम तुमको प्राप्त हुआ है, श्री धाम vrindavan चंदू से संबंध जो समस्त धामों के मुकुटमणि धाम हैं, समस्त रसिक जनों के मुकुटमणि रसिक श्री स्वामी जी महाराज का नाम सुनने को मिला, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है? कोई नहीं हो सकती है। पायो हरिधन नाम मेरे का चाहिए, श्री vrindavan धाम और मेरे का चाहिए। अनंत जन्मों से जिस सुख की खोज में दौड़ रहे हैं, समझ में आया या नहीं आया तुम्हारी में, लेकिन वो सुख स्वरूप नाम और धाम तुमको प्राप्त हो चुका है। होगा नहीं, हो गया, केवल विश्वास करना है। छोटा बच्चा अनभिज्ञ, सोने के डेले का भी विश्वास नहीं, उसको मिट्टी मानेगा। हाँ मिट्टी गेंद है, मिट्टी। ऐसे ही अगर तुम अनभिज्ञ हो तो विश्वास नहीं कर पाओगे। बात बनेगी नहीं, बन गई। आज की बनी है बात, अवसर समुझ घात, तौ न खिसात सौ बार समझायो है। आज कल जइए मर, काल ब्याल हूत डर, भोड़े भजन कर कैसो संग पायो है। चित बित इत देहो सुख है समझ ले हो, सरस गुरु ग्रंथन ये भेद यूँ बतायो है, चरण शरण भय हरन करन सुख तरन संसार को तू मानुष बनायो है। एकमात्र संसार सागर से पार होने के लिए और श्री हरि ने, श्री बिहारी बिहारी ने अपना संग सौभाग्य देने के लिए तेरे को मनुष्य बनाया और शरणागति तुम्हारी हो गई है, नाम और धाम मिल गया है तो तुमको सब कुछ मिल गया। अब तो तुम्हारी तरफ से कमी है। अगर ये चित्त वृत्ति अब भी संसार में रमण करती है, इष्ट का विश्वास नहीं होता है। प्यारे प्रेमी जनों, सब हो जाएगा, विश्वास नहीं हो रहा है। कईयों के प्रश्न कैसे करें, विश्वास नहीं बन पाता है, साधन नहीं। हाँ हाँ, पैसाओं में जैसे महत्व बुद्धि है, यहाँ की जानकारियों में महत्व बुद्धि है। किसी पदाधिकारी से कोई जानकारी हो जाए तो मन में फूले फूले डोलेंगे, ओ हमारे उस पदाधिकारी से जानकारी है, एक फोन मिलाएंगे हमारे सारे काम हो जाएंगे। लेकिन वो सर्वनियंता सर्वस्वामी हमारे हृदय कमल में ही बैठे हैं, उनका फोन नंबर याद नहीं है, उनका फोन नंबर ये नाम ही है। नाम स्मरण करो, वो आएंगे नहीं, तुम्हारे पास ही हैं, वो तुम्हारे सामने ही प्रकट हो जाएंगे। सारी व्यवस्थाओं को संभालते चले आए हैं और संभाल रहे हैं और संभालेंगे। हरि स्मृति सर्वव्याध विनाशनम, हरि का स्मरण ही समस्त व्याधियों को विनाश करने वाला है। ये नाम ऐसा एक फोन नंबर है इष्ट के लिए, जो हमेशा मिलाते रहो, हमेशा इष्ट तुम्हारे पास ही रहेंगे, दूर रह ही नहीं सकते हैं। किंचित मात्र एक क्षण के लिए भी दूर नहीं, उपासक के संग दंपति। भगवत ऋषि महाराज, उपासक के संग ही प्रिया प्रीतम रहते हैं, एक क्षण के लिए भी अपने जनों को नहीं त्याग सकते हैं। श्री हरि स्मृति सर्व विपद विमोक्षणम, श्री हरिदास नाम रुच, श्री हरिदास नाम सुच, और श्री हरिदास नाम लिए जाएं दुख दोष मुच। किसी पदाधिकारी से संबंध होने पर तो तुम्हारा दुख दूर क्या होगा, तुम अहम भाव में और स्थित रहोगे बराबर, मैं मैं मैं। लेकिन ये ऐसा फोन नंबर है, तुम्हारा अहम भाव समाप्त हो जाएगा, इसको खटकाते रहोगे। और वो स्वामी, हाँ बताओ क्या कह रहे हैं, जा नामे ले बोलिए वो फिर उत्तर दे। बिहारी दास मोटो अर्थ चतुर संध समझ ले, धोखा नहीं है। आचार्य जन कहते जिस नाम को तुम पुकारोगे वो नामी अवश्य ही तुम्हारे पास है, ये विश्वास करो, तुम्हारे संग है। नाम वाणी जहां श्यामा श्याम तहां, नाम वाणी निकट श्यामा श्याम प्रगट, नाम वाणी सुनत श्यामा श्याम सुबस, vrindavan रसिक मान भाव विश्वास दिला रहे हैं मानो। और कछु जो ना बने एक नाम निज टेक, इसलिए और तेरे से कुछ नहीं बन सकता है, तो केवल और केवल सीधे सरल भाव से, अनन्य भाव से एक नाम, किसी भी एक नाम में आस्था, श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास, हरि के किसी भी एक नाम में आस्था बना लो, और श्री हरिदास नाम में आस्था बना ली, ओह फिर तो कहना ही क्या है। वृंदावनम श्री हरिदास नाम जल्पन त्यक्त्वा समस्त कर्मा प्रेमाश्रुमुंचन जनतात भीतो वृक्षस्य मूलासन आश्रयस्य। ये सुख सौभाग्य श्रीधाम vrindavan की रज में किसी लता के नीचे मूल में बैठ के श्री हरिदास नाम जप करते हुए अपना जीवन आगे बढ़ाए। प्रेमाश्रु मुंचन जनतात भी तो प्रेमाश्रु बहाते हुए, हे स्वामी जी, हे मेरे लाडली लाल, हे vrindavan चंद जी, तात भी तो मुंचन जन तात भी तो, और सगे संबंधियों से भयभीत होकर, आसक्ति को तोड़कर, अनासक्त भाव से रहते हुए केवल आसक्ति बिहारी बिहारी के चरणों में ऐसे बिताते हुए श्रीधाम vrindavan का आश्रय, और जहां भी रहते हैं वहीं vrindavan चंद तुम्हारे साथ रहते हैं। ऐसा अनुभव कीजिए, ऐसी विचार कीजिए, हम vrindavan धाम में ही बैठे हैं।
और देह से अगर vrindavan धाम प्राप्त हुआ है तो कहना ही क्या है। भाग बड़ो vrindavan पायो, जारज को सुर नर मुन वंश विद शंकर सिर नायो। vrindavan चंजू को जो बाहर रहते हुए स्मरण भी करेंगे, vrindavan vrindavan vrindavan, निश्चित रूप है vrindavan के बिहारी बिहारन प्रिया प्रीतम मिलेंगे और निश्चित ही तुमको vrindavan में आना ही आना है। चाहे शरीर रहते हुए आए या शरीर छूटने के बाद आए, प्रिया प्रीतम तुमको vrindavan में ही बुला लेंगे, इसमें कोई संशय की बात नहीं। vrindavan चंजू सर्व सामर्थ्यवान हैं, स्वयं युगल को भी सुख देने वाली हृदय रस रूपा सहचरी है। नित्य विहार सार सबको अति दुर्लभ अगम अपार। श्री स्वामी नागरिक देव जी महाराज, हे रसिक जनों, इस सबका सार स्वरूप, सब सारन को सार, निर्बद नित्य विहार। नित्य विहार सार सबको अति दुर्लभ अगम अपार। अपार दुर्लभ है ये, इससे बड़ी दुर्लभ वस्तु कोई नहीं है। पंच ऋषियों को अनंत जन्म धारण करके तपस्यारत बार बार भगवान नारायण आते हैं, वरदान मांगो, नित्य विहार चाहिए और कुछ मांग लो, ये नहीं दे पाएंगे हम। भगवान श्री नारायण सर्वसमर्थ, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम सर्वसमर्थ हरि भगवान नारायण, लेकिन उनको ये कहना पड़ता था और कुछ मांग लो, ये नहीं दे सकते हैं। बताइए, बड़े दुर्लभ, ऐसो रसिक भयो नहीं हुए है भूमंडल आकाश, अनन्य नृपति श्री स्वामी हरिदास। अनन्य भूमि पह स्वामी हरिदासो न पेख्य क, सर्वभूतानुकंपी च विहाय स्पर्जम सुखम। नान्याशाम कृतवान सेवा मृते कुंज विहारणो महेंद्रम मानवेंद्रम च यो मेरे तृणवसदा। सर्व सुख संसार की तृणवत मलवत स्वामी जी महाराज ने त्याग के कुंज विहारी एक आस और सकल तज दुरास। ऐसे रसिक अनन्य स्वामी जी महाराज की शरणागति जो उनके हृदय कमल में, उनकी गोदी में बिहारी बिहारन क्रीड़ा परायण हैं, बिहार परायण हैं, श्री ललिता स्वरूप स्वामी हरिदास जी महाराज। इनके नाम का आश्रय लेके कूची नित्य बिहार की श्री हरिदासी हाथ, सेवत साधक सिद्ध सब जाचत नावत मा।
नित्य विहार सार सबको, अति दुर्लभ अगम अपार। अपार दुर्लभ है, अगम है, सबकी गम से बाहर है, किसी की गम नहीं। नित्य धाम बरबाम ढिंग ईश्वर मन नहीं जात। कितना दुर्लभ, जहां ईश्वरों का भी मन नहीं, ईश्वर कोटि के महापुरुष उनका भी मन नहीं। अनन्य धर्म संधि समझे बिन, क्यों कठिन है जी, ये बता दिया। अनन्य धर्म संधि समझे बिन, माया कठिन किवार। अनन्य धर्म की संधि, जब तक अनन्य भाव नहीं होगा धाम के प्रति, नाम के प्रति, वस्तु के प्रति और रस के प्रति, वैस के प्रति, रूप के प्रति आदि आदि, ये जो है अनन्य भाव नहीं होगा, धाम नाम रूप वैस आदि आदि। स्वामी जी का नाम vrindavan धाम, तो अनन्य धर्म संधि समझे बिन, माया कठिन किवाड़। बड़ी कठिनता है, फिर फिर नहीं प्राप्त होगा ये, भूल में भी नहीं होगा, भूल भूल कोई भी तरीके से नहीं। माया कठिन किवाड़, बड़ी कठिन है माया का पसारा। भगवान कहते हैं मम माया दुरत्यया मामे भी प्रपद्यन्ते माया मेताम तरन्ति ते। मेरी माया बड़ी ही दुस्तर है, इससे पार पाना एक ही उपाय है। अनन्या चिंतितो माम ये जनाः परपास्ते तेषां नित्यायुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्।
मनमना भव मदभक्तो मध्याजी माम नमस्कुरु। मामे वैशसी सत्यम प्रतिजाने प्रियसी में। केवल और केवल मेरा नाम, मेरा धाम, मेरे लिए दंडौत, मेरा प्रसाद, मेरी पूजा, मेरी सेवा, श्री हरदास सेवा, श्री हरदास पूजा, श्री हरदास भजन बिन भाव नहीं दूजा। और किसी के भी धर्म का खंडन नहीं, किसी की अवहेलना नहीं, किसी को न्यून नहीं कहना है। अपने आराध्य, अपने इष्ट में अखंड अनन्य रति, उन्हीं का नाम जाप करना है, उन्हीं की प्रसादी पानी है। एकमात्र सबके अंदर अपने युगल के दर्शन करने हैं, लेकिन संग समझ के करना है। संग सबका नहीं करना है। संग जो न सजाती संग मिले तो साधन कियो न जाए। संग समझ के करना है, लेकिन भाव भगवत भाव रखते हुए अथवा अपने इष्ट का भाव रखते हुए सबके अंदर अपने युगल के दर्शन करने हैं, अपने बिहारी जी स्वामी जी के दर्शन करने हैं। तो माया से पिंड कटेगा। अनन्य धर्म, यही अनन्य धर्म परिपाटी है कि सबके अंदर अपने युगल के दर्शन करें, लेकिन जो युगल की आराधना नहीं करते हैं, जो इष्ट के अनुयायी नहीं हैं, जो बहिर्मुख हैं, उनका संग नहीं करना है। ये भी अनन्य भाव में ही समार है, उनका संग नहीं करना है। तजौरे मन हरि विमुखन को संग, जिनके संग कुबुध उपजत है परत भजन में भंग, तजौरे मन हरि विमुखन को संग। उनका संग तो त्यागना ही त्यागना है, नहीं तो अनन्य भाव में स्थिर नहीं। व्यभिचारिन को संग तज भज अनन्य नेह काम, बिहारी दास सब दिन सुखी दंपति रति दन दाम। अनन्य भाव को तभी निभा पाएंगे जब व्यभिचारियों का संग त्याग हो जाएगा। सब में भगवत बुद्धि सब हमारे हरि विराजमान हैं, लेकिन संग देही को देखे नहीं, जो देखे सो देह। हमको देही पे लक्ष्य है, देह से सब संबंध नहीं हमारा। देहों से संबंध का मतलब जो सजाती सुदृढ़ सजाती हैं, जिनके संग से बिहारी बिहारन के श्री चरणार बिंदों में रति की वृद्धि होती हो, केवल उनका संग करना है, बाकी सबसे उदास रहना है। बिहारदास श्री हरदास के संसार ते उदास, उदास रहना।
निंदा नहीं करनी और न उनसे संबंध बनाना है, उदास। हँसते हंस मिलो दुमने खरे उदास। हँसते जो सजाती हैं, सहज प्रेमी जन हैं, अनुरागी जन हैं, उनके चरणों में अनुराग, उनके संग में अनुराग। दुमने खरे, लेकिन बहिर्मुख हैं, खरे उदास, उनसे खरे उदास हो जाओ। भलो बुरो समझे नहीं, सहज बिहारी दास। भला बुरा कुछ नहीं समझना है, ये बुरा नहीं, ये भला कुछ नहीं, ये जो है राग द्वेष में स्थित नहीं रहना है। सहज बिहारी दास, सहज प्रकार अपने इष्ट की रति में, इष्ट के चरणों में दृढ़ भाव। ये यह उपदेश उपाय श्री बिहारिन दास कृपा ते जाने। जो बिहारी बिहारिन के दास हैं, बिहारिन दास कहना, बिहारी दास कहना भी बड़ा दुर्लभ है। दुर्लभ दास का है वो। हरि का दास कहना बड़ा दुर्लभ है, और इसमें भी बिहारी दास कहना, vrindavan दास कहना अति दुर्लभ है। दासता तो कहीं न कहीं है, कहीं न कहीं गुलामपना तो है, माया के दास बन रहे हैं अनेक जन्मों से, गुलामपना तो है। कोई पैसाओं का दास है, कोई जो है मान बड़ाई का दास है। दासता का मतलब जिसने इस मन को हरण कर रखा है, जे रोक्यो ते ही खसम। आचार्य जन कहते हैं जिसने तुम्हारे मन को चुरा रखा है वो ही तुम्हारा स्वामी है, तुम उनके दास हो। पैसा में ममत्व बुद्धि है तो पैसा के दास हो, सम्मान अति प्यारा लगता है तो सम्मान के दास हो, जो कि जहर है विष है। सम्मानम कलियाती घोर गरलम, घोर गरल है विष है, और अपमान अमृत है। लेकिन कोई अमृत को पी तो ले, कोई बिरलो सके संहार। इस कोई बिरले बिरले अपमान का घूंट पी पाते हैं, बिरले बिरले उन्हीं के हृदय में वस्तु खेलती है, तटस्थ। यह उपदेश उपाय श्री बिहारिन दास कृपा ते जाने। तो ये उपाय, ये उपदेश बिहारी बिहारिन के चरणों में रति, vrindavan की महिमा, ये एकमात्र हरिदासों के, बिहारिणी दासों के, बिहारिन दासों की कृपा से ही ये सुनने समझने को प्राप्त होगा, इनकी कृपा से। युगल की कृपा बाद में, पहले इन रसिक जनन की, इन दासों की दासों की कृपा मनाओगे तब दासता आएगी, तब बिहारी जी अपनाएँगे। जो दोषी है संत को, जो दोषी है दास को, हर दोषी लखवार। इनके अगर दोषी हो तो प्रभु कभी अपनाएँगे नहीं, कभी नहीं। सोचना भी मत कि हम भजन कर रहे हैं और साधु संतों से, भक्तों से द्वेष कर रहे हैं, कभी नहीं अपनाएँगे। यद्यपि वो नाम जाप खाली नहीं जाएगा, लेकिन बहुत देरी है और किसी संत किसी संत का आश्रय लेके थोड़ा भी नाम जाप करोगे अनन्य भाव से, अपना लेंगे। संतों के माध्यम से, गुरुओं के माध्यम से, रसिकों के माध्यम से, भक्तों के माध्यम अपनाते हैं। अगर इनमें दोष दर्शन कभी नहीं। भजनते तुमाम भक्त्या मैं ते ते चाप्यहम। भगवान कहते हैं समोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेषो अस्ति प्रिय। मेरे लिए न कोई द्वेषी है न प्रिय है, सम है संपूर्ण जगत। लेकिन पक्षपात क्या है? भजंती तुमाम भक्त्या, जो मुझे भक्ति भावना से भजते हैं उनमें मैं हूँ और वो मेरे में। उन कहने का मतलब एक क्षण के लिए भी अलग नहीं हो सकते हैं। ये पक्षपात है। एक सम, समान रूप से, अंश रूप से सबके अंदर हृदय तिष्ठति। लेकिन ये निजी ये निजी बात कह दी भगवान हरि ने, उपासक की संग दंपति। एक होता है अपना एक निजी परिवार, एक सामूहिक तौर पर सब। तो यह उपदेश उपाय श्री बिहारिन दास कृपा ते जाने। कृपा साध्य है, काहू को बसनाए तुम्हारी कृपा ते सब होय बिहारी बिहारिन। संत महापुरुष रसिक जन एक प्रसंग सुनाते हैं श्री दाम जी का। श्री दाम जी गृहस्थ मार्ग में ही रहते थे। संतनिष्ठ, भक्तनिष्ठ, नामनिष्ठ, सहज भाव से गृहस्थ मार्ग में रहते हुए ठाकुर जी की कृपा संयोग से उनकी एक बहुत बड़ी सर्विस लगी। वो कोषाध्यक्ष, मामूली नहीं, कोषाध्यक्ष बनाए गए राजा की तरफ से, कोषाध्यक्ष बनाए गए। वो नाम जाप निरंतर कोषाध्यक्ष के पद पर होते हुए सहज भाव से कोई भी आए उनसे जो है कहे कि महाराज हे दयालु हमारे तो ये जरूरत है। कोई गरीब आए तो बिना ही राज आज्ञा के और उसको धन दे डालते थे, उसको धन दे देते श्री राम जी। ऐसे दयालु स्वभाव के थे। अब किसी ने राजा से शिकायत कर दी कि इस तरीके से तुम्हारे कोषाध्यक्ष जी तो स्वतंत्र रूप से ही और कोष में से धन दे देते हैं, आपको पता भी नहीं है। तो यथार्थ में जानकारी करी तो वास्तव में ऐसा ही है, कोष भी खाली हो गया काफी। उन्होंने कहा ठीक है, मृत्यु दंड बोल दिया, मृत्यु दंड सीधा, ये तो महाअपराध है, बिना हमारी इच्छा की आज्ञा के स्वतंत्र ढंग से कोष में से चाहे जिसको धन दे देते हैं, मृत्युदंड बोल दिया। आओ राज कर्मचारी उनको जो फांसी की सजा के लिए बताया कि तुमने जो महाअपराध किया है, तुमने जो है बिना ही राजाज्ञा के स्वतंत्र ढंग से और कोष खजाने से धन को जो है व्यय किया है, दिया है लोगों को, तुमको मृत्यु दंड की सजा है। कि ठीक है, मुझे स्वीकार है, ज्यों ही ज्यों ही तुम राखत हो, ये भाव सिद्ध होता है जो शरणागत होते हैं। ठीक है, मैंने अपराध किया है तो मुझे दंड मिलना ही चाहिए। कौन से मिलना चाहते हो? अब तुमको मृत्यु दंड के लिए ले जाया जाएगा यहां से, जिस स्थल पर जो मृत्युदंड दिया जाता है। लेकिन किससे मिलना है तुमको?
लास्ट पूछते
केवल और केवल मुझे प्रभु विराजमान है मंदिर में, उनके सामने होके निकाल दीजिए उनके दर्शन कराते हुए, बस, और मैं किसी से मिलना नहीं, परिवार से किसी से कुछ नहीं, समर्पण भाव, और किसी से नहीं मिलना मुझे, केवल प्रभु से मिलना है मुझे, थोड़ा दर्शन करना है उनका। हाँ ठीक है, सामने से निकालते हैं जा रहे हैं, एक नजर दर्शन करके, तुम राजी हो, तुम प्रसन्न हो, जो ये मृत्युदंड देना चाह रहे हैं, तुमको अगर प्रसन्नता है तो मुझे भी प्रसन्नता है, ये कह के और निकल गए आगे। प्रसन्न से कोई ये नहीं कि कोई मन में दुख है, कोई नहीं, ज्यों ही ज्यों ही तुम राखत हो। ठाकुर बड़े लीलाधारी हैं, जिम बालक राखे महतारी, जैसे महतारी बच्चे की सुरक्षा करती है, ऐसे ठाकुर अपने भक्तों की सुरक्षा करते हैं, भक्तों के हित में रहते हैं। जिनके हितैषी स्वयं ठाकुर हैं, उनका बाल बांका कौन कर सकता है, बाल लबा को कर सके जो जग बैरी हो। अब इष्ट विठल नाथ, विठल जी, विठल भगवान स्वयं एक दास का रूप धारण करके, बड़ा सुंदर पीताम्बर है, सुंदर भेष, नील वर्ण, झलमल झलमल पीताम्बर, रूप की झांकी, अत्यंत उज्जवल कांति छिटक रही है। राजा के पास पहुंचे। राजा देखो, मैं श्री राम जी का सेवक हूं और मेरे मालिक को आपने मृत्यु दंड के लिए भेजा है। लो अपना पीताम्बर में से एक हीरा ले, तुम्हारे पूरे कोष भर में एक इस हीरा की कीमत नहीं होगी। मेरे जो मालिक हैं इतने बड़े हैं, तुमने उनको जो है और मृत्युदंड के लिए तुमको संकोच नहीं लगा। आप तो उनके दर्शन ही कर रहे हैं, हीरा की तरफ देखें राजा और दर्शन कर रहे हैं शहंशाह। अब तो इतना कह के अंतर्ध्यान, राजा ने तुरंत सूचना करी कि उनको जहां ले जा रहे हैं मृत्युदंड के लिए तुरंत छुड़वाया, तुरंत घोड़ाओं को दौड़वाया और तुरंत हटवा दिया और बुलवाया।
कि अब मृत्यु दंड की तो बात ही छोड़ो। बोले, श्री राम जी, मुझे नहीं मालूम था कि तुम ऐसे राजा हो, ऐसे धनवानी हो। मेरे कोष मूरे पूरे कोषों में एक हीरा की कीमत का कुछ नहीं है, एक हीरा की। और तुम्हारे सेवक के पास ऐसे ऐसे हीरा। लेकिन एक बात है, तुम अपने सेवक के मुझे थोड़ा दर्शन करा दो, ये मेरी याचना है दोबारा। और मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, और जो तुम पद चाहो वो ले लो, लेकिन उनके दर्शन करा दो। कि सेवक कहा कि हे महाराज, मैं तो आपका सेवक हूं, मेरा सेवक कौन है प्रभु, मेरा सेवक कौन है? कि नहीं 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 नहीं, अपने सेवक के दर्शन। क्या नाम बताया था? कि उन्होंने नाम बताया था कि मेरा नाम बिट्टू है, बिट्ठल, बिट्टू। ओहो, आंखों में आंसू आ गए कि हे प्रभु, आप बड़े लीलाधारी हैं, बड़े लीलाधारी। श्री राम जी कि मेरे वो स्वामी हैं, वो मेरे इष्ट हैं, श्री भगवान हैं वो विट्ठल जी। धन्य है तुम्हारे भाग्य, तुमको उनके दर्शन हुए। तो ऐसे लीलाधारी इष्ट का जिनको भरोसा होता है तो उनके संग हैं, दूर का मतलब ही नहीं है, दूर का मतलब नहीं। तो यह उपदेश उपाय श्री बिहारिन दास कृपाते जाने। लेकिन ये मिलते हैं संत रसिक भक्तों की कृपा से। इनके श्री चरणों में अनुराग होना ही मिलना है, नाम जाप में मन लगना ही मिलना है। अखंडता। नित्य सिद्ध बिन नागरी दास कहा को पहचाने। नित्य सिद्धों की कृपा से कोई दास इनको पहचान पाएगा। नित्य सिद्ध बिन नागरी दास कहा को पहचाने। नित्य सिद्ध स्वामी जी महाराज, विठल देव जी महाराज, बिहारी देव जी महाराज, नागर देव जी महाराज, सरस देव जी महाराज, भगवत रसिक देव जी महाराज, ललित किशोर आदि आज नित्य सिद्ध महापुरुष हैं। इनकी वाणी का आश्रय और इनकी कृपा का आश्रय, इनकी रहनी रीति का आश्रय जब अनुगत लोग धारण करेंगे तो अवश्य अवश्य ही वो परम वस्तु प्राप्त होगी। इसलिए निरंतर श्री हरिदास नाम में रति तो वस्तु निश्चय ही हस्तामल होगी। श्री हरिदास, श्री हरिदास।